यहाँ पर तो हमारे फोर पीस हैं, ये देखिए, एक, दो और ये दो नीचे। पर यहाँ पर इतने में हमारे साढ़े पंद्रह इंच हम ले लेते हैं, क्योंकि हाफ इंच जब हम कुर्ती में जॉइंट करेंगे तो उसमें भी जाएगा। और यहाँ पे ना इस तरीके से नापेंगे, हाफ इंच ऊपर छोड़ना है और यहाँ पे डेढ़ इंच का जो मार्जिन है इसको हमने छोड़ना है। ये जो दो जॉइंट है ना, अब इस तरीके से। हेलो एवरीवन, तो फ्रेंड्स आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कि जॉइंट वाली sleeve आप कैसे बना सकते हैं। तो जॉइंट बहुत तरीक़ों से लगाए जाते हैं, जो है एकदम नीचे बगल में जॉइंट आता है वो फिर ना चारों फैब्रिक में एक एक कपड़ा जॉइंट होता है तो वो वैसे लगता है। आज जो मैं sleeve आपसे शेयर करने वाली हूँ ना, ये वाला जॉइंट हमारे बैक साइड में आएगा sleeve के, और इसमें दो ही जॉइंट लगते हैं, मतलब दोनों sleeve में एक एक जॉइंट आएगा और वो भी बैक के साइड में आएगा। तो ये देखिए, ये मेरा कपड़ा है। हम कुर्ती को सेट करते हैं इस तरीके से कि हमारा थोड़ा ज़्यादा कपड़ा निकल जाए। फिर भी ना अगर मैं इस तरीके से बना रही हूँ ना, तो ये देखिए टू फोल्ड है इस तरीके से। तो अगर मैं इस तरीके से बना रही हूँ ना कि ऐसे में तो हमारी लंबाई अच्छे से निकल जाएगी, कोई जॉइंट नहीं आएगा, पर इसकी ना लेंथ काफ़ी कम आ रही है। तो हम क्या करेंगे, और इसका कुछ प्रिंट भी इस तरीके से है लंबाई में, तो हमें ऐसे ही निकालना सही रहेगा। तो हम क्या करेंगे, इसको ना इस तरीके से सेट करेंगे। ये देखिए आधे में मैंने सेट किया है, ये देखिए। और इसकी जो चौड़ाई है ना दस इंच तो होनी ही चाहिए इस तरीके से फोल्ड करने के बावजूद भी। थोड़ा सा और, तो ये बिल्कुल ठीक है। तो इसमें ना यहाँ पर तो हमारे फोर पीस हैं, ये देखिए एक, दो और ये दो नीचे, पर यहाँ पर इतने में हमारे सिर्फ ये दो पीस हैं। तो यहाँ पे हमने कपड़ा जॉइंट करना है। सबसे पहले मैं सीधी लाइन लगाऊंगी, यहाँ पर एक इंच हम छोड़ेंगे जो कि फोल्ड होगा, और यहाँ पर लंबाई का निशान हमारा पंद्रह इंच है। साढ़े पंद्रह इंच हम ले लेते हैं क्योंकि हाफ इंच जब हम कुर्ती में जॉइंट करेंगे तो उसमें भी जाएगा। एक निशान हम लगाएंगे साढ़े तीन इंच नीचे, ये निशान हमने लगा लिए हैं। अब इतने पे हम कटिंग कर लेते हैं सीधी, इस तरीके से कटिंग कर ली है। अब यहाँ पर ना ये जो दो पीस है ना इस तरीके से हम रखेंगे, नीचे करके रखेंगे हम ये दो पीस, ताकि हमने अच्छे से नज़र आए। तो इस तरीके से रख लिए हैं, इसको भी हम कटिंग कर लेते हैं। तो ये भी हमारे चार पीस हो गए, और ये भी आधा इंच ये इस तरीके से रखा है मैंने क्योंकि सिलाई में जॉइंट होगा। अब इस तरीके से नापेंगे, जो sleeve की गोलाई है वो है बारह, मतलब पूरे राउंड में बारह है। तो यहाँ पे हम छः इंच पे एक निशान लगाएंगे और एक निशान लगाएंगे साढ़े सात पर, मतलब डेढ़ इंच हमने मार्जिन का लेना है। और ये जो साढ़े तीन इंच हमने नीचे किया था इसको सीधा कर लेते हैं।
अब हम कुर्ती उठाएंगे। यह कुर्ती उठाई है मैंने, बैक पीस मैंने कुर्ती का लिया है और यहाँ पे ना इस तरीके से नापेंगे, हाफ इंच ऊपर छोड़ना है और यहाँ पे डेढ़ इंच का जो मार्जिन है इसको हमने छोड़ना है और यहाँ पे ना इस तरीके से नाप लेना है। तो ये हमारा नौ इंच आ रहा है। तो यहाँ पे ना तिरछे में इस तरीके से आपको साढ़े आठ इंच लेना है, क्योंकि कई बार क्या होता है, क्योंकि ये तिरछे में कटता है ना, तो ये जब हम sleeve जॉइंट करते हैं ना तो ये चीज़ बढ़ जाती है sleeve जॉइंट करते हुए। तो हाफ इंच अगर आपने आर्म होल से कम लेंगे ना तो सही रहेगा। तो ये साढ़े आठ इंच पे मैंने एक निशान लगाया और ये हो गया यहाँ पर सवा इंच का मार्जिन। तो इन दोनों निशानों को मैं मिला लूँगी और यहाँ पे आर्म होल की गोलाई देंगे। यहाँ से तकरीबन ढाई इंच हम सीधा लेंगे बिल्कुल, और फिर इस तरीके से हम गोलाई देंगे। इसमें आगे वाले निशान से गोलाई देनी है। फ्रंट के निशान इससे हाफ इंच गहरा होगा। चलिए कटिंग कर लेते हैं इसकी। यहाँ पे सेंटर कट ज़रूर लगाना है। यहाँ पे भी एक कट लगा लेंगे हम। ये जो दो जॉइंट है ना, अब इस तरीके से ये ऊपर से हमारे ये जो दो हैं इसमें जॉइंट होना है। फ्रंट की जो कटिंग है ना हमने यहाँ पे करनी है, मतलब वो तो बैक में जाएगा कट, और जो फ्रंट की कटिंग होगी ज़्यादा वाली वो हमारे इस वाले जो पूरा एक पीस है इस पे होगी। तो ये हो गई हमारी फ्रंट पीस की कटिंग। तो इस तरीके से ये जॉइंट हो जाएंगे। अंदर हमारे दोनों सीधे पीस हैं और ये दो पीस हैं और ये ये भी हमारे सीधे हैं, तो एक पीस इसमें जॉइंट होगा इस तरीके से। यहाँ पे सिलाई लग जाएगी। नीचे से प्रॉपर मिलाना है आपको, जो sleeve का बॉटम है ना वहाँ से आपको प्रॉपर मिलाना है। ऊपर से इस तरीके से निकल रहा है कोई बात नहीं, नीचे से आप प्रॉपर मिलाएंगे तो ऊपर से भी सही बैठ जाएगा। तो ये देखिए इस तरीके से हमारे ये दो पीस sleeve में जॉइंट हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स ये थी जॉइंट वाली sleeve. तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.